नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मेरी स्टाइल में mushroom का कीमा। अब देखिए, mushroom ना एक ऐसी सब्जी में आता है जो काफ़ी जगहों पर तो मिलता ही नहीं है और काफ़ी जगहों पर मिलता है तो उसे ना हमें कई बार तो बनाना भी नहीं आता है, क्योंकि हम तो पत्ता गोभी गोभी इन सारी सब्जियों में ही लगे पड़े होते हैं। तो आज ये mushroom का कीमा बनाएंगे जो पाव, ब्रेड, रोटी के साथ बहुत ही ख़तरनाक लगता है। उसके लिए ना मैंने यहाँ पर गैस को ऑन कर लिया, कढ़ाई रख दी और इसमें ना मैंने तेल गरम करने रख दिया है। जैसे ही तेल गरम हो जाए तो यहाँ पर मैंने ले लिए थे mushroom, ये 500 ग्राम जितने हैं। इसका मैंने छिलका ऊपर से निकाला और ये मैंने साबुत ही रखे हैं। अच्छे से पानी से वॉश करना है क्योंकि आपको पता ही है कि इसमें ना काफ़ी खूब सारी मिट्टी होती है, तो पानी से अच्छे से वॉश कर लीजिएगा, इसका छिलका निकाल लीजिएगा और उसके बाद इसे तेल में डालकर आपको अच्छे से तलना है, यानी कि फ्राई करना है। आप देख सकते हैं mushroom अच्छे से फ्राई हो गए हैं। देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और वो कढ़ाई में काफ़ी ज़्यादा तेल है तो सिर्फ हम एक चम्मच जितना ही रखेंगे। इसके अंदर मैंने डाल दिए एक चौथाई चम्मच जीरा और ना इसी के साथ मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दो बारीक कटे हुए प्याज। इसे हम एक मिनट के लिए इसी तरह से भूनेंगे। प्याज को ज़्यादा लाल होने तक नहीं भूनना है, बस इसका हल्का सा कच्चापन दूर हो जाए तब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ सबसे पहले दो बारीक कटी हरी मिर्ची और इसी के साथ ना इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो बारीक कटे हुए टमाटर और इसे हम लगातार चलाते जाएंगे। अब इसे हम दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे ताकि ना टमाटर का कच्चापन भी दूर हो जाए, टमाटर सॉफ्ट भी हो जाए। देखिए दो मिनट हो गए हैं तो स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच धनिया पाउडर। फिर भी नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। मसालों को तकरीबन एक से दो मिनट के लिए पकाना है ताकि प्याज टमाटर के अंदर अच्छे से मसाले पक जाएं। तो यहाँ पर एक से दो मिनट हो गए हैं और मसाले देखिए अच्छे से पक गए, तेल भी छोड़ना उन्होंने शुरू कर दिया है। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही एक चौथाई चम्मच जितनी अदरक लहसुन की पेस्ट और इसे भी हम एक मिनट के लिए भूनेंगे ताकि इसका भी कच्चापन दूर हो जाए। अब ये फ्राई किए हुए यानी कि तले हुए mushroom इसके अंदर डाल देने हैं और इस तरह से इसे तोड़ना है क्योंकि हम mushroom का कीमा बना रहे हैं। तो बस इस तरह से इसे मैश करते जाए, तोड़ते जाए, पूरा एकदम पीसना नहीं है, मतलब थोड़ा-थोड़ा साबुत भी रखना है। तो इसलिए मैंने आपको कहा कि करछी की मदद से इसे तोड़े। और सच बता रही हूँ, ये mushroom का कीमा आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। ये रोटी, चावल, पाव, ब्रेड सभी के साथ इतना बेहतरीन लगता है ना। देखिए इस तरह से करते हुए थोड़ा सा गरम मसाला और धनिया के पत्ते डाल दे और इसे दो मिनट के लिए और पका ले। तो तैयार है बहुत ही टेस्टी और ये मेरी स्टाइल का बढ़िया सा mushroom का कीमा। इसे आप स्पेशली पाव, ब्रेड के साथ खाएं या फिर रोटी के साथ या चावल के साथ, बहुत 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 ही बेहतरीन लगता है। तो ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा recipe आपको कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.